Special thanks to Dinesh Gaming Zone, link in description. This video about Realme 7 discussion.
So guys तो कैसे हैं आप लोग? तो गाइज़ आज देखते हैं Realme 7 के बारे में बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ रही थी स्टार्टिंग के अंदर। और अब देखते हैं after three month plus use कर चुका हूँ, कुछ मतलब ऊपर हो गए हैं डेज थ्री मंथ के बाद। तो अभी देखते हैं जो बहुत से लोगों ने बताया था कि इस पर भैया Scratch लगता है नहीं लगता है, जो साथ में ट्रांसपेरेंट कवर आता है। तो अभी देखते हैं चेक करके। तो अभी आप जो लाइव देख रहे हैं इसी के अंदर आपको सभी वीडियोज़ के अंदर पता लग जाएगा क्या क्या दिक्कत बची इसके अंदर। तो चलिए पहले इसका कवर हटा के देखते हैं। तो चलिए भाई इसका कवर हटा के दिखाइए पीछे से जो ट्रांसपेरेंट कवर साथ में आता है कि इसके कुछ मतलब जो पीछे Scratch लगे या नहीं लगे, कवर के ऊपर नहीं बोल रहे हैं, मोबाइल के ऊपर बोल रहे हैं, मोबाइल दिखाओ पीछे से। तो अभी आप देख सकते हैं बिल्कुल ध्यान से कि बहुत ही कम ना के बराबर Scratch लगे हैं, ना के बराबर। और अगर आप लेमिनेशन करा लेते हैं तो शायद थोड़ा और अच्छा रहेगा, लेकिन कवर के निशान आ रखे थोड़े बहुत से, इतना कुछ खास फर्क नहीं पड़ा है जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है।
कवर के निशान आ रखे हैं तो। और इसका जो कवर है जो कि आपको थोड़ा स्मोक वाले इफेक्ट में मिलता है, यानी कि हल्का सा ब्लैक ब्लैक सा कवर मिलता है, वो कुछ टाइम बाद में ऐसा हल्का पीला पीला सा होना स्टार्ट हो जाता है। तो आप
तो मतलब स्टार्टिंग में बिल्कुल मतलब वाइट आता है, बिल्कुल थोड़ा ब्लूइश टाइप का सा आता है, बिल्कुल क्लियर आता है मतलब दिखने में। और अभी थोड़ा येलोइश दिखाई दे रहा है आपको, थोड़ी मतलब गंद वगैरह लग जाती है और इस प्रकार का कलर हो जाता है। तो पीछे इतने खास स्क्रैचेज नहीं पड़ते हैं, लेकिन आप थोड़ी लेमिनेशन करा लोगे तो थोड़ा और अच्छा रहेगा। और बाकी आप जो पीछे आपको कैमरा दिखाई दे रहा है इसके ऊपर अगर आप थोड़ा हाँ मतलब वो इसका प्रोटेक्शन के लिए लेंस आते हैं वो डलवा लोगे तो थोड़ा और बेटर रहेगा। बाकी कैमरा में कोई दिक्कत नहीं आई है, ना ही कोई Scratch हमें दिखाई दे रहा है, बिल्कुल नेग्लिजिबल Scratch दिखाई दे रहे हैं, कोई इफेक्ट ज़्यादा नहीं पड़ा है। तो बाकी इसके अंदर और क्या क्या दिक्कत आई है वो आप थोड़ा ज़रा बता दीजिए।
तो प्रॉब्लम्स आपको बता दूंगा। और सबसे पहले तो एक चीज़ बता देता हूँ कि Realme 7 का जो अपडेट आने वाला था, जो कि एंड्रॉयड 11 का अपडेट था, जो कि अभी दिसंबर में सात, आठ या नौ दिसंबर के आसपास जो रोल आउट होना स्टार्ट होने वाला था, तो अभी किसी कारण की वजह से रियलमी वालों की तरफ से जो है अपडेट इसका डिले हो रहा है। तो जैसे ही अपडेट आएगा आपको वीडियो मिल जाएगी। बट और एक चीज़ और मेंशन करना चाहूँगा कि आप लोग जो भी गार्ड लगवाते हैं अपने फ़ोन के ऊपर, जो गार्ड लगवाते हैं ना, तो ये देखो, ये जैसे मैंने जो गार्ड लगवाया ये पूरा फ़ोन के जो मेरा फ्रंट कैमरा उसको कवर कर रहा है, ठीक है। मैंने जल्दी जल्दी में लगवा लिया था। लेकिन अगर आप कोई भी ऐसा गार्ड लगवाते हैं ना जिसके अंदर कि आपका ऐसा डिस्प्ले है जिसमें कि ऐसे पंच होल लगा हुआ है, यानी कि पंच होल वाला कैमरा है, चाहे वो बिल्कुल आपके बीच में हो जैसे रेडमी के डिवाइस में आता है या फिर रियलमी के डिवाइस में ऐसे, तो आपको क्या करना है कि ऐसा गार्ड लगवाना आप जिसमें कि ये कटआउट हो, इससे कैमरे की थोड़ी सी क्वालिटी में फ़र्क पड़ता है। हम मैंने खुद एक्सपीरियंस की है ये चीज़ें, तो ऐसा आप एक बार ध्यान रखिएगा आगे।
तो बहुत से लोग मेरे को बोल रहे थे कि Realme 7 लेने के बाद हैंगिंग की ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, तो क्या आपके डिवाइस में इस प्रकार की कोई प्रॉब्लम आ रही है?
नहीं यार, मेरे डिवाइस में ऐसे हैंगिंग की कोई दिक्कत नहीं आई है। लेकिन एक चीज़ बता देता हूँ कि अगर आप थोड़ा सा हैवी वर्क करते हो, जैसे कि मैं लाइव स्ट्रीम भी करता हूँ साथ में और फिर गेम भी खेलता हूँ, तो फ्री फायर गेम को अगर मैं हाई सेटिंग्स पे चलाता हूँ, बिल्कुल अल्ट्रा फ्रेम रेट हो गई और बिल्कुल रेजोल्यूशन वगैरह हाई पे चलाता हूँ, तो उसमें हल्की सी हीटिंग की दिक्कत आती है क्योंकि बहुत सारा प्रोसेसिंग चलती है साथ में। तो अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा बहुत मोबाइल हैंग हो रहा है नाइन्टी हर्ट्ज पे करने के बाद में भी, तो मैं आपको एक ऑप्शन बता देता हूँ जिसमें कि आपको सेटिंग्स में जाना है और सेटिंग्स में जाने के बाद में आपको नीचे बिल्कुल ही आप जाओगे, अपने बिल्कुल नीचे जाओगे तो नीचे जाने के बाद आपको रियलमी लैब करके एक ऑप्शन मिलेगा। इस पर आप जैसे ही टैप करोगे तो आपके सामने कुछ ऑप्शन खुल के आ जाएंगे, जैसे कि अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो इसमें आपको क्या करना है, आपको स्मूथ स्क्रॉलिंग पे क्लिक करना है, ठीक है। स्मूथ स्क्रॉलिंग को आपने अनेबल करके रखना है, हालांकि बैटरी आपकी थोड़ी सी लेगा ये, मतलब कि, अ, कंजप्शन करेगा बैटरी का, बट आपकी जो स्क्रॉलिंग है वो एकदम सही होने वाली है। देखो कितनी सही स्क्रॉलिंग हो रही है नाइन्टी हर्ट्ज पर और एकदम बिल्कुल सही रिस्पॉन्स मेरे को मिल रहा है। तो थोड़ी सी और स्मूथ एक्सपीरियंस आपका होने वाला है। और साथ में ही इसके अंदर आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है सुपर नाइट टाइम का, तो ये मैंने अनेबल कर रखा है, यानी कि रात को जब मैं इसको ऑफ करके यानी कि छोड़ देता हूँ मोबाइल को यूज़ करके, और तो रात में क्या है कि ये बहुत ही कम बैटरी यूज़ करेगा, इसको पता रहेगा कि मैं किस टाइम छोड़ता हूँ मोबाइल को और किस टाइम सुबह मैं यूज़ करता हूँ, तो उसका एवरेज निकाल के उस टाइम जो जब मैं छोड़ दूंगा रात को तो ये कम उसको यूज़ करेगा। तो ये आपकी बैटरी बचाने के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो गया। अगर आपको बैटरी की ज़्यादा ही इशू आती है तो आप क्या कर सकते हो, अपने जो डिस्प्ले है उसका रिफ्रेश रेट उसको सिक्सटी हर्ट्ज पर कर सकते हो। तो अगर आपको कोई नाइन्टी और सिक्सटी में कोई मतलब नहीं तो उस चीज़ का।
तो जैसा कि मैंने कमेंट के अंदर पढ़ा तो बहुत लोगों के ऐसे कमेंट आए हुए थे कि आफ्टर अपडेट के बाद भी थोड़ा बहुत फ्लिकरिंग का इशू आ रहा है, तो क्या आपके साथ ऐसा हो रहा है?
नहीं, अभी तो कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल एकदम मैं आपको सही बता देता हूँ। अभी जैसे सॉफ्टवेयर अपडेट, अपडेट में अगर हम जाते तो अभी मैंने नेट ऑन नहीं कर रखा, बट मेरा जो डिवाइस है ये रियलमी का, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आई अभी तक, बिल्कुल एकदम सही चलता है। तो स्टार्टिंग में मेरे वाले में सिर्फ स्टार्टिंग में जब मैं लेके आया था उसी टाइम थोड़ी सी दिक्कत आई थी फ्लिकरिंग की, उसके बाद में जितने भी अपडेट आए बिल्कुल सही आए हैं, टच, टच के हो गए और बाकी सारी चीज़ें हो गई, तो सारे के सारे जो है बहुत ही अच्छे अपडेट मेरे को मिले और कैमरा क्वालिटी वगैरह जो है वो सारे एकदम इंप्रूव कर दी गई है। अगर मैं आपको थोड़ी बहुत कैमरा क्वालिटी अगर मैं आपको दिखाऊँ इसकी, जो कि कुछ फोटोज़ मैंने अपने इससे क्लिक करी थी, तो वो मैं अगर आपको दिखा दूँ तो आप लोग हैरान हो जाओगे कि ऐसी भी क्वालिटी आ सकती है इसके अंदर। तो गाइज मैं अभी आपको एक सेकंड में दिखा देता हूँ। तो ये दोस्तों ये इसकी क्वालिटी है, अगर आपको किसी को दिख रहा हो तो ये इसका ब्लर देख रहे हो आप कितना अच्छा रहा है। टू एक्स के ऊपर ये मैंने क्लिक किया है टू एक्स करके, और ये एक फ्लावर का फोटो था, तो उसके बाद में एडिट करने के बाद में ये इसका जो है एकदम बिल्कुल सही जो इसका मतलब आउटपुट जो वो ये निकल के आया है।
आउटपुट निकल के आ रहा है।
अगर आपको ये देखना है तो आप लोग, अ, कमेंट कर देना, हम अपलोड कर देंगे। तो ये इसका आउटपुट निकल के आया लाइट रूम में एडिट करने के बाद में। तो ये ऐसी कुछ फोटोज है, देखिए ब्लर कितना सही मिलता है आपको, मतलब कैमरा में तो आप कुछ भी कहो यार दोस्तों, कैमरे में तो एकदम ज़बरदस्त क्वालिटी आपको देखने को मिल जाती है। अगर आपको मैं एक दो फोटोज़ और दिखाऊं जो कि मैंने क्लिक करी थी, ये कुछ फोटोज़ के सैंपल है, तो ये देख लो कितना सही ब्लर मिल रहा है। बैकग्राउंड देख रहे हो आप कितना बढ़िया ब्लर हो रखा है। और कुछ चीज़ें और दिखाता हूँ, ये मैंने नाइट की फोटोग्राफी करी थी, तो ये कुछ फोटोज़ मैंने क्लिक करी अपने कीबोर्ड की, तो कितने अच्छे वॉलपेपर निकल के आए, कोई कह नहीं सकता कि ये मोबाइल की फ़ोटोज़ हैं।
तो फोटोज़ काफ़ी अच्छी दोस्तों, कैमरा क्वालिटी उन्होंने काफ़ी इंप्रूव कर दी है, तो बड़ा ही अच्छा लगता है कैमरा क्वालिटी के बारे में।
तो इसी प्रकार से मतलब बहुत लोग मैंने कमेंट रीड किए हैं कि इस प्रकार की दिक्कत आ रही है, बट बहुत से लोगों ने इस प्रकार की कमेंट किए है कि बैटरी बैकअप में थोड़ा इशू आ रहा है, तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहोगे?
बैटरी बैकअप का इशू यही है कि अगर आप 90 हर्ट्ज़ के ऊपर यूज़ करते हो अपने मोबाइल के ऊपर, जैसे कि अभी मैं आपको दिखाता हूँ सेटिंग में जा करके, तो इसमें क्या है कि देखो अभी डिस्प्ले वाली सेटिंग में अगर हम जाते हैं तो मैंने 90 हर्ट्ज़ के ऊपर कर रखा है, ठीक है। 90 यहाँ पर लिखा हुआ है कि higher refresh rate may reduce a smoother display but use more battery power, यानी कि आपकी बैटरी पावर कंजप्शन करेगा, सिंपल सी चीज़ है। वही बात है भैया, अगर आपको स्मूथ एक्सपीरियंस चाहिए और 90 हर्ट्ज़ पर अगर आपको फ़ोन चलाना है तो थोड़ा बहुत बैटरी का इफेक्ट पड़ेगा ही। और किसी को अगर नहीं पता तो एक ओ ई एस विजुअल इफेक्ट भी होता है, तो कलर वलर को थोड़ा सा अच्छा कर देता है ये वाला इफेक्ट भी। बट वही यार, जितने ऑप्शन आप ज़्यादा ऑन करोगे उतनी ही बैटरी कंजप्शन आपकी होगी, सिंपल सी चीज़ है। अगर आपको बैटरी बचानी तो आप 60 हर्ट्ज़ के ऊपर चला सकते हो, अगर आपको कोई इशू नहीं है 60 से और 90 हर्ट्ज़ के अंदर, तो यही चीज़ है बस।
तो एक और कमेंट आता है मेरे पास कि जब हम पबजी या फ्री फायर या कोई भी गेम लगा लो तो इस प्रकार का बैटल टाइप का खेलते हैं तो उसमें सिक्सटी हर्ट्स पे खेल पाते हैं या फिर नाइन्टी हर्ट्स पे खेल पाते हैं, ये और बताओ थोड़ा।
आप कौन से में भी खेल सकते हो, लेकिन फ़र्क क्या है कि देखो 60 हर्ट्ज़ के ऊपर अगर आप खेल रहे हो, कई कई गेम जो है वो सिक्सटी नाइन्टी हर्ट्ज़ सपोर्ट नहीं करते, लेकिन जो गेम 90 हर्ट्ज़ को सपोर्ट करते हैं तो उसके अंदर जो आपका गेमिंग एक्सपीरियंस है वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा। यानी कि जब आप गेम चलाओगे और गेम में कुछ भी मतलब कि आप फाइट बैटल रॉयल हो गया या कोई भी गेम हो गया, तो जो गेम नाइन्टी हर्ट्ज़ को सपोर्ट करेगा तो उसके अंदर बिल्कुल अच्छा एक्सपीरियंस आपको जो देखने को मिल जाएगा। तो यही चीज़ है भाई, सिक्सटी हर्ट्ज़ के अंदर क्या है कि देखो वो साठ बार जो रिफ्रेश हो रही है आपकी डिस्प्ले, लेकिन नाइन्टी हर्ट्ज़ के अंदर क्या है कि वो नाइन्टी टाइम यानी कि नब्बे बार जो आपकी डिस्प्ले रिफ्रेश हो रही है। तो ये देखो, ये बिल्कुल एकदम मेरे जैसे मेरे चल रही है ना, मेरा हाथ चल रहा है, बिल्कुल वैसे ही साथ में ही काम कर रहा है देखो। तो यही फर्क होता है नाइन्टी हर्ट्ज़ का और सिक्सटी हर्ट्ज़ का, थोड़ा सा मतलब रिस्पॉन्स होता है लेट होता है।
इसी बात से एक क्वेश्चन और ध्यान आ गया कि जो मैंने कमेंट के अंदर पढ़ा था उसमें लिख रखा था कि जब हम मतलब नॉर्मल यूज करते हैं तो बैटरी कितनी चलती है और गेम टाइम पे कितनी चलती है।
गेम में आप लगा लो कि जब मैं बिल्कुल हाई सेटिंग्स पे खेलता हूँ फ्री फायर और साथ में मैं यूट्यूब पे स्ट्रीम करता हूँ मोबाइल से ही, तो उस टाइम में दो ढाई घंटे चल जाते हैं आराम से बैटरी। और अगर नॉर्मल खेलते हो तब तो भाई बहुत ही अच्छे चलती है बैटरी, मतलब नॉर्मल अगर मैं खेल रहा हूँ, पबजी खेल रहा हूँ नॉर्मल, कोई दिक्कत नहीं, मतलब बैकग्राउंड में कोई और चीज़ें रन नहीं कर रही है तो बहुत अच्छी बैटरी चलती है, मतलब एकदम काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस आपका होने वाला है।
तो ये हो गए हमारे सभी क्वेश्चन, बट अब एक लास्ट क्वेश्चन बचता है जो कि मैंने कमेंट के अंदर पढ़ा था, तो उन्होंने भाई साहब ने लिखा होता कि भाई साहब इसका एंड्रॉइड वर्जन की कोई न्यूज़ पढ़ी हो कि कब आने वाला है, तो इसके बारे में आपको कुछ पता है?
तो जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही मैंने आपको एक बार बता दिया था, लेकिन फिर बता देता हूँ दोस्तों, अभी जो है रियलमी की तरफ से एंड्रॉयड 11 का अपडेट जो है आना स्टार्ट हो गया है और रोल आउट कर रहे हैं वो रियलमी एक्स फिफ्टी, पता नहीं कौन सा डिवाइस है जो टॉप का डिवाइस है फ्लैगशिप का उनका, तो उसके अंदर जो देखने को मिलेगा आपको। अभी आ चुका है रियलमी यू आई 2.0 यानी कि रियलमी यू आई का दूसरा वर्जन। तो अभी क्या है कि जैसा उनका रोड मैप था, उन्होंने बताया था कि दिसंबर के अंदर सात आठ नौ दिसंबर के आसपास जो है अब अपडेट मिलने वाला है realme 7 के अंदर आ जाएगा। तो अभी तक आया नहीं अपडेट, तो जैसे अपडेट आता है तो आपको बता देंगे। तो अभी फिलहाल ये जो है अपडेट जो डिले चल रहा है और देखते हैं अभी सात आठ नौ दिसंबर के आसपास में तीन चार डिवाइस में आना था, लेकिन अभी तक नहीं आया है।
तो ये हो गए हमारे जो कमेंट्स में पड़े हुए सभी क्वेश्चंस। बाकी अगर आप अपनी तरफ से तीन महीने के बाद यूज़ करने के बाद कैसा एक्सपीरियंस रहा है वो बताना चाहो तो बता सकते हो।
मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा, गेमिंग के अंदर भी काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है और सबसे मेन चीज़ तो 90 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले है और बैटरी का बहुत ही अच्छा बैकअप है। और साथ में ही मतलब कि ये मान लो एक घंटे में फुल चार्ज हो जाती है बैटरी तो, और चार्जर थर्टी वाट का तो भाई क्या ही कहने। और साथ में कैमरा का एक्सपीरियंस तो क्या ही बताएं दोस्तों, कैमरा काफ़ी अच्छा है, मेरे को कैमरा बहुत ही पसंद है क्योंकि सोनी का सेंसर दिया गया है इसके अंदर, तो कैमरा काफ़ी ज़्यादा पसंद है मेरे को। तो बस ज़्यादा कुछ नहीं, वीडियो लंबी हो रही है अपनी।
सो गए तो जैसे कि आपने जो भी कमेंट किए थे वो हमने रीड करते रहते हैं, जो भी आप कमेंट करते हैं तो हमने सभी रीड किए हैं और जो भी हमें कमेंट मतलब लगा है कि ये वैल्यूएबल कमेंट है तो उसका हमने रिप्लाई किया है। अगर आपको भी कोई दिक्कत आ रही है, कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट के अंदर बता सकते हैं। सो गाइस आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो गई है, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, जय हिंद।
अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें।